हेलो दोस्तों आयुवेदिक मेडिशन टिप्स में आपका हार्दिक स्वागत है आजम बात करेंगे पतंजली दिवय दंत मंजन के बार में दोस्तों आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे लाल बटन पर क्लिक कीजिए और मेरा चैनल आयुवेदिक मेडिशन टिप्स सब्सक्राइब कीजिए दिवय दंत मंजन में मुख्य गटक है बबुल, नेम, मौलसरी, तंबरू, मांजुफल, छोटी पिमपल, अकरकरा, मूल, लवंग, काला नमक, समुंद्र फैन, शेंदा नमक, सब्टिकाबस, कपूर देशी, पिमपरमेट आदी शमिली थे हैं टिवय दंत मंजन इस मंजन के परियोग करने से मसूडे मजबूत होते हैं जिसके फल्स्वरूप मसूडे से निकलने वाला रक्त दूर होता है तथा दांतों में फसे अन, कन निकल जाते हैं मुख्य से बदबू आनी दूर होती है लार, ग्रंती, अपना कारी अच्छी तरह करने लगती है दांतों को स्वस्ट वे चमकिला बनाता है दोस्तों, इसकी सेवन विधी है इस मंजन को मज्य की अंगुली से मसूडो तथा दांतों पर अच्छी तरह मालिश करें या टूत ब्रस से भी इस मंजन को कर सकते हैं इसके पस्चात पानिस से अच्छी तरह सफाई करे रात को पी खाने के बाद मंजन को प्रात्य काल के तरह प्रयोग करे इस प्रकार दिव्य दंत मंजन के प्रयोग से दांतों के सभी रोग दूर हो जाते हैं दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरा चैनल आयरुवेदिक मेडिशन टिप्स सब्सक्राइब कीजिए एक बार फिर मैं आपके लिए अच्छा सा वीडियो लाऊंगा तब तक देखते रहें धन्यवाद